मंचूरियन खाना सभी को बहुत पसंद होता है, इसलिए आप भी रेस्टोरेंट जा कर के खूब मंचूरियन खाते होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ घर पर ही बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल मंचूरियन की recipe. बहुत ही आसान तरीके से आप इसको बना सकते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक फ्रेश पत्ता गोभी। तो ये छोटे साइज़ का पत्ता गोभी है। तो सबसे पहले तो क्या करेंगे, इस पत्ता गोभी को हम रफली काट लेंगे। तो आपको जैसा बन जाए मोटा मोटा सा मैंने इसको कट कर लिया है। इसको डालेंगे हम ग्राइंडिंग जार में और इसको हम अच्छे से पीस लेंगे। तो इसको हमें एकदम बारीक नहीं पीसना है, हल्का सा दरदरा कह लीजिए या यूँ कह लीजिए जैसे चॉप किया जाता है, बस वैसे ही करना है। आप चाहे तो इसे चॉपर से या कद्दूकस से भी चॉप कर सकते हैं। इसमें डालेंगे थोड़ा सा हम नमक। नमक से क्या होगा, इसमें जितना भी पानी होगा, इसका रस होगा, वो रिलीज़ हो जाएगा और इसी स्टेज पर हम इसका सारा पानी निकाल देंगे। तो हमने नमक को अच्छे से मिक्स कर दिया है। इसको ढक के हम दस मिनट के लिए रख देते हैं। दस मिनट बाद नमक की वजह से इसने काफ़ी हद तक पानी छोड़ दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, सारे पानी को स्क्वीच कर लेंगे। तो इसको आप अच्छे से निचोड़ते हुए इसका सारा पानी अलग निकाल लीजिएगा। तो चलिए इसी तरह से हम सभी पत्ता गोभी से पानी को निकाल लेते हैं। और ये देखिए हमने पानी निकाल लिया है। इस पानी को आप फेंकिएगा बिल्कुल मत, इसको आप पूरी पराठा आटा गूंथते समय यूज़ कर सकते हैं। इसमें बहुत ही विटामिन पाए जाते हैं। और इसको फिर से हम अलग एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे तीन से चार छोटी चम्मच मैदा, जिससे हमारी जो बॉल्स बनने वाली है उसमें बढ़िया बाइंडिंग आ जाए। आप मैदा की जगह चावल का आटा या फिर कॉर्नफ्लोर का यूज़ भी कर सकते हैं। तो अभी मैंने चार चम्मच डाला हुआ है। थोड़ा सा डालेंगे हम गरम मसाला एक चौथाई चम्मच और आधा चम्मच डालेंगे हम लाल पिसी हुई मिर्च पाउडर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है। अब इसमें जाएगा बारीक कटा हुआ अदरक। तो अदरक थोड़ी आपको ज़्यादा क्वांटिटी में लेना है और साथ में ही हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो नमक थोड़ा हिसाब से डालिएगा क्योंकि कुछ नमक हमने पहले भी मिक्स किया था, तो हालांकि पानी के साथ आधा नमक का टेस्ट तो निकल ही गया, इसलिए हम डालेंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और आप देख सकते हैं इसमें बहुत बढ़िया बाइंडिंग आ चुकी है। अगर आपको लगता है कि इसमें बाइंडिंग नहीं आ रही है तो थोड़ा सा आप मैदा और यूज़ कर सकते हैं। अब हमने हाथों में हल्का सा ऑयल लगा लिया है और इसकी हम छोटी छोटी सी बॉल्स बना लेंगे। तो ये देखिए मैंने मीडियम साइज़ की बॉल्स बना करके तैयार कर ली हैं। आप चाहे तो छोटी भी बॉल्स बना सकते हैं, बट अगर आप रेस्टोरेंट में मंचूरियन खाते होंगे तो कुछ इतने ही साइज़ की आपको बॉल्स उसमें दिखती होंगी। अब हमने यहाँ पर एक पैन में तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल जैसे ही अच्छा गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे अपनी सारी बॉल्स और इनको बढ़िया हम सुनहरा होने तक सेक लेंगे। तो आपको यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर ही इनको अच्छे से तलना है ताकि ये अंदर से बिल्कुल भी कच्ची ना रहे, अंदर से भी बहुत अच्छे से सिक जाएं। तो इनको आपको हल्के हल्के हाथों से पलटते हुए अच्छे से इनको फ्राई कर लेना है। तो आप देख सकते हैं इनका कलर काफ़ी अच्छा सुनहरा आ चुका है। तो चलिए हम अपनी सभी बॉल्स को निकाल लेते हैं। तो लीजिए मंचूरियन की बॉल्स बन करके तैयार हैं। बनाते हैं अपनी मंचूरियन। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई में फिर से एक चम्मच तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। इसमें डालेंगे हम बारीक कटा हुआ लहसुन। तो चार पांच कली हमने लहसुन की ली थी और लहसुन हल्का सा सुनहरा हो जाएगा तब इसमें डालेंगे हम चॉप की हुई ऑनियन, या ऑनियन को आप बिल्कुल बारीक काट सकते हैं।
और ऑनियन को भी हम हल्का सा सौटे करेंगे। इनमें सभी सब्जियाँ बहुत ही हल्की सी पकाई जाती हैं। अब इसमें हम डालेंगे शिमला मिर्च को। मैंने बिल्कुल पतला पतला कट कर लिया है, आप चाहे तो इसको फाइनली भी चॉप कर सकते हैं छोटा छोटा सा। और इसको भी हम हल्का सा क्रंची होने तक कुक होने देंगे। तो ये देख सकते हैं आप, इसका हल्का सा कलर चेंज हुआ है और शिमला मिर्च हल्की सी क्रंची हो गई है। इसमें डालेंगे हम एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच इसमें जाएगा चिली सॉस, एक से डेढ़ चम्मच ही इसमें जाएगा टोमेटो सॉस। अब इसमें जाएगा आधा चम्मच सिजवान चटनी।
सकते हैं या पिज़्ज़ा सॉस भी आप इसमें डाल सकते हो।
अगर आपके पास सिजवान चटनी नहीं है तो आप यहाँ पर स्किप कर सकते हैं या फिर पिज़्ज़ा सॉस का इस्तेमाल भी कर सकते हैं।
सॉस तो मैं यहाँ पर एक चम्मच यानी कि छोटी चम्मच है, ये बड़े साइज़ की नहीं है बहुत ज़्यादा।
और एक छोटी चम्मच जाएगा इसमें सोया सॉस।
यहाँ पर एक चम्मच मैं सोया सॉस डाल रही हूँ और अब यहाँ पर डालेंगे थोड़ा सा नमक, क्योंकि सोया सॉस में भी कुछ नमक होता है तो हिसाब से ही डालें, पहले कम डालें, बाद में कम लगता है तो और डाल लीजिए।
और फटाफट से इन सभी मसालों को हम मिक्स कर देते हैं। थोड़ा सा हमने नमक और डाल दिया है, आप थोड़ा हिसाब से डालिएगा और इसको मिक्स कर देंगे।
और अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं।
अब इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा पानी, बहुत ज़्यादा मत डालना, बिल्कुल थोड़ा सा डालना।
और अब हम इसमें बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाल देंगे, लगभग एक
और अब हम इसको अच्छे से पकने देते हैं। तो एक मिनट तक मैंने इस मसाले को पकने दिया है।
तो लीजिए सॉस बढ़िया से पक गए हैं और अब हम इसमें डालेंगे मंचूरियन और इनको सभी को हम अच्छे से कर देते हैं सॉस में मिक्स।
और अब हम इसमें डालेंगे अपनी मंचूरियन बॉल्स और इनको सभी को अच्छे से मिक्स करते हुए लगभग एक मिनट तक इनको और कुक करेंगे।
तो ये जो ग्रेवी है बहुत ही टेस्टी बनती है और जब ये मंचूरियन में बढ़िया से लिपट जाती है ना तो उसका टेस्ट क्या कहना, बहुत ही कमाल की लगती है ये मंचूरियन।
तो आपने ग्रेवी वाली अगर मंचूरियन खानी है तो आप इसमें पानी की क्वांटिटी थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं और जो मटेरियल है उसको भी आपको थोड़ा थोड़ा सा एक्स्ट्रा डालना है, जैसे टोमेटो सॉस या सोया सॉस, और थोड़ा सा पानी भी आपको ज़्यादा डालना होगा।
मुझे तो बहुत पसंद है, मेरे घर पर भी सभी को बहुत पसंद है, तो आप भी इसको ज़रूर बनाइए, बहुत हेल्दी भी रहती है और बहुत टेस्टी भी। और अब इसमें ऊपर से जाएगा स्प्रिंग ऑनियन, तो ये नहीं है आपके पास तो इसको स्किप कर सकते हैं।
ऊपर से हम डाल देंगे स्प्रिंग ऑनियन। तो लीजिए तैयार हो चुकी है हमारी बहुत ही बढ़िया बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल मंचूरियन, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं और हमारी जो बॉल्स है बहुत ही सॉफ्ट बनी है, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा टेस्ट आएगा।
थोड़ा देखने में सुंदर इसकी कर लेते हैं प्लेट। तो लीजिए गर्मा गर्म मंचूरियन बनकर के तैयार है। कल न्यू ईयर पर आप जरूर बनाइएगा इसको, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी।
तो इस तरह से आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, आपको बहुत बहुत अच्छी लगने वाली है ये मंचूरियन की recipe.
चलिए मैं आपको इसको कट करके दिखा देती हूँ कि ये अंदर से कितनी सॉफ्ट है, बहुत ही टेस्टी यमी। आप सोच रहे होंगे रक्षा बार बार इतना टेस्टी क्यों बोल रही है, एक्चुअली में बहुत ही टेस्टी बनी थी, कमाल की, मैं आपको बता नहीं सकती।
तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा।
मैंने और मम्मी ने खाई, बहुत ही टेस्टी लगी, तो आप भी जरूर बनाइएगा खाने में कैसी लगी।
तो फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।
तो गाइस उम्मीद करती हूँ कि आपको आई होगी ये रेसिपी पसंद। अगर आपको ये recipe.